नमस्कार, आपका बहुत स्वागत है और आप देख रहे हैं Prathamesh Jyotish channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके राशिफल की। 2023 का साल आपके लिए कैसा रहने वाला है। सभी लोग जानना चाहते हैं कि नया साल 2023 हमारे लिए कैसा रहने वाला है, मेरे और मेरे परिवार के लिए कैसा रहेगा, मेरा व्यापार आगे बढ़ेगा या नहीं, नई समस्याओं का सामना तो नहीं करना पड़ेगा, साल 2023 कैसा रहेगा, इसको लेकर कई प्रकार के विचार हमारे मन में घेरे रहते हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 2023 कैसा रहने वाला है। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Prathamesh Jyotish को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि हर वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। अगर आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो कर्क राशि के लिए ये वर्ष उतार चढ़ाव भरा रहेगा। जनवरी से लेकर अप्रैल तक आपके पारिवारिक जीवन में तनाव का आपको सामना करना पड़ सकता है। राहु और केतु का प्रभाव चौथे तथा दसवें भाव में रहेगा। शनि अष्टम भाव में बैठकर आपके दूसरे तथा पंचम भाव पर प्रभाव डालेंगे। जनवरी और में मंगल आपके दूसरे पांचवें भाव को देखेंगे, इसलिए वर्ष की शुरुआत के महीनों में पारिवारिक जीवन में तनाव देखने को मिलेगा और इससे आपका मन थोड़ा व्यथित होगा। मई के महीने में गुरु और राहु का चांडाल दोष भी निर्मित होगा, जिसका प्रभाव आपके पारिवारिक जीवन को भी प्रभावित करेगा और पिताजी की सेहत में गिरावट भी हो सकती है और परिवार का माहौल कुछ बिगड़ सकता है। लेकिन अक्टूबर के बाद आपका पारिवारिक जीवन बहुत ही खुशहाल होगा। पारिवारिक सदस्यों को एक दूसरे के साथ सामंजस्य बिठाने में कोई समस्या नहीं आएगी। लेकिन अक्टूबर के महीने में माताजी की सेहत बिगड़ सकती है। अगर ठीक से ध्यान रखेंगे तो नवंबर में उनकी सेहत में सुधार होगा। उसके बाद नवंबर और दिसंबर के महीने अच्छे व्यतीत होंगे। अगर आपकी संतान की बात करें तो आपको बच्चों के वर्ष की शुरुआत में कर्क राशि के अनुसार अच्छी रहेगी, क्योंकि पंचम भाव पर मंगल की दृष्टि होगी जो कि अपनी राशि में है और बृहस्पति महाराज भी अपनी नवम दृष्टि से पंचम भाव को देखेंगे। ये दोनों की स्थितियां आपके बच्चों को प्रगति देगी, उनके अंदर उत्साह का संचार करेगी और किसी भी काम को करने में मददगार बनाएगी। हालांकि इसी बीच जब शनि अष्टम भाव में गोचर करते हुए अपने पंचम भाव को देखेंगे तो आपको अपनी संतान के स्वास्थ्य को लेकर लगभग एक वर्ष तक चिंता बनी रहेगी। फिर भी ग्रहों की स्थिति आपके संतान को कई बड़ी उपलब्धि प्रदान कर सकती है, क्योंकि बृहस्पति का प्रभाव अच्छा रहेगा। अक्टूबर के बाद संतान से संबंधित कोई भी अच्छे परिणाम आपको मिल सकते हैं और उनकी तरक्की आप करता हुआ देखकर आपको गर्व का अनुभव होगा। अगर आपके वैवाहिक जीवन की बात करें तो वर्ष की शुरुआत चुनौतीपूर्ण रहेगी। शनि वर्ष की शुरुआत में आपके सप्तम भाव में शुक्र के साथ रहेंगे, जिससे आपके रिश्तों में रोमांच तो रहेगा, लेकिन आपसी तनाव भी बना रहेगा। उसके बाद शनि 17 जनवरी को आपके अष्टम भाव में चले जाएंगे और वहां से आपके दूसरे भाव को देखेंगे। ये समय आपके दाम्पत्य जीवन में तनाव बढ़ा सकता है। ससुराल पक्ष से भी संबंध उतार चढ़ाव वाली स्थिति में रहेंगे। केवल बृहस्पति महाराज की कृपा आपको थोड़ी बहुत चुनौतियों का से बचाए रखेगी। उसके बाद धीरे धीरे स्थितियां सामान्य होने लगेंगी, लेकिन मई से जुलाई के बीच जब मंगल का गोचर आपकी राशि में होगा तब उस समय दाम्पत्य जीवन में ज्यादा तनाव बढ़ाने वाला ये समय साबित हो सकता है। उसके बाद अगस्त के महीने में सूर्य भी अपने प्रथम भाव में गोचर करके सप्तम भाव को देखेंगे। उस समय अहम के टकराव का समय हो सकता है तथा आपके तथा जीवन साथी के बीच टकराव हो सकता है। राहु केतु के प्रभाव से पारिवारिक जीवन पहले से अगर तनाव में चल रहा होगा तो इसकी वजह से ये समय थोड़ा ध्यान देने वाला होगा। इसके बाद मंगल चौथे भाव में होने से कुछ समस्याएं सामने आएंगी। उसके पश्चात 30 अक्टूबर को जब राहु आपके नवम और केतु आपके तीसरे भाव में आ जाएंगे तो इन चुनौतियों में थोड़ी कमी आएगी और वर्ष के अंत तक आप अपने दाम्पत्य जीवन में का लुत्फ उठाएंगे और जीवन साथी के साथ किसी दर्शनीय स्थल पर यात्रा के लिए भी जा सकते हैं। अगर कर्क राशि के स्वास्थ्य की बात करें तो 2023 में वर्ष की शुरुआत कुछ कमजोर रहेगी। शनि महाराज आपके अष्टम भाव में गोचर करेंगे और 17 जनवरी के उनके अष्टम भाव में जाना किसी दीर्घकालीन समस्या को जन्म देने वाला हो सकता है। ऐसी स्थिति में से बचने के लिए आपको लगातार अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना होगा और नियमित अंतराल पर मेडिकल चेकअप भी कराते रहना चाहिए, इसके आपके स्वास्थ्य पूरी तरह से समझ में आ सके और कोई बीमारी शुरू होने से पहले ही उसका उपचार ढूंढा जा सके। मई का महीना स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से सबसे कमजोर महीना साबित हो सकता है। इस दौरान आपको छाती या फेफड़ों के संक्रमण हो सकते हैं तथा सर्दी लगने से निमोनिया की शिकायत भी हो सकती है। इस दौरान आपको यदि आराम ना पड़े तो डॉक्टर बदलने की सलाह भी हमारी तरफ से आपको दी जाती है। जून जुलाई में स्वास्थ्य अनुकूल रहेगा और स्वास्थ्य संबंधित किसी पुरानी समस्या से आपको निजात भी मिल सकेगी। अगस्त और सितंबर के बीच आप अपना ध्यान न रखने और लापरवाही वाले रवैये को अपनाने के कारण आपको कुछ सामान्य शारीरिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए यदि आप अच्छा खान पान रखते हैं और बहुत हद तक अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखते हैं तो समस्याओं से बचा जा सकता है। नवंबर और दिसंबर के महीने स्वास्थ्य में आपको सुधार देखने को मिलेगा। अगर आपके लिए इस वर्ष शुभ अंक की बात की जाए तो आपके लिए दो और छह भाग्यशाली अंक माना जा सकता है। अगर 2023 आपके लिए अच्छा बीते इसकी आप कामना करते हैं तो कुछ उपाय आपको करने चाहिए। आपको पूर्णिमा का व्रत रखना चाहिए। सोमवार के दिन भगवान शिव को चंद्रशेखर स्वरूप की आपकी पूजा करनी चाहिए। श्री शिव सहस्त्र नाम स्रोत का या शिवाष्टक का पाठ करना भी आपके लिए लाभदायक रहेगा। सोमवार का व्रत करना आपको निरोगी बनाएगा तथा व्यापार में उन्नति भी प्रदान करेगा। आपको उत्तम गुण वाला मोती धारण करना चाहिए, ये आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगा। इस रत्न को आप कनिष्ठा उंगली में शुक्ल पक्ष के दौरान सोमवार के दिन धारण कर सकते हैं। यदि किसी भी कठिन समस्या से आप जूझ रहे हैं या फिर बीमार हैं तो आपको श्री शिव तांडव स्रोत का पाठ करना आपके लिए लाभदायक रहेगा। उम्मीद है कि वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए।